हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास फोर्थ की एसएसटी की बुक के चैप्टर थर्टीन एंड फोर्टीन की वर्कशीट सॉल्व करेंगे। थर्टीन चैप्टर है वी आर ऑल Indianch, हम सब भारतीय हैं। और नेक्स्ट चैप्टर है फोर्टीन ourneighbouringcountries, हमारे पड़ोसी देश, यानी कि जो भारत के पड़ोसी देश हैं वो उनके बारे में जानेंगे। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है dear children, the climatic conditions in our country are diverse. The climate of seven hilly northern eastern Indian states is different from plains. These states are also called seven sisters. बच्चों, जो हमारा देश भारत है इसमें हर जगह की, मोस्टली जगह की जो जलवायु है वो बहुत ही अलग-अलग है। जैसे कि जम्मू कश्मीर में कितनी बर्फ़ पड़ती है, कितनी ठंड होती है। और जैसे अगर आप साउथ इंडिया का देखेंगे, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटका, यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है। तो इसी तरह और भी हम-, हमारा जो ईस्ट है, ईस्टर्न जो स्टेट है, उनमें उनका भी क्लाइमेट बिल्कुल अलग है। वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश भी होती है और वहाँ पे भी मतलब अलग टेम्परेचर है, अलग जलवायु है वहाँ की। तो उनके बारे में ही पढ़ेंगे, जो कि समतल जो एरिया है, समतल मैदानों से अलग है उनकी जलवायु। और उन स्टेट्स को हम सेवन सिस्टर्स यानी कि सात बहनें, सप्त भगिनियाँ, इस तरीके से बोलते हैं। Choose the seven north eastern states from the box and fill in the blanks. यहाँ पर आपको इंडियन स्टेट्स दे रखे हैं, जिनमें से आपको जो सेवन सिस्टर्स वाले स्टेट हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट जो हैं, उनका नाम छांट कर यहाँ लिखना है। नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, त्रिपुरा, मेघालय, मिजोरम। ये जो सात राज्य हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, इन्हें हम सेवन सिस्टर्स कहते हैं। चलिए आगे क्वेश्चन टू है, do you have any friend from north east, think and answer the following questions. क्या आपका कोई दोस्त नॉर्थ ईस्ट से है? सोचो और आंसर लिखो। पहला है what dress and customs people of north east follow. जो नॉर्थ ईस्ट के लोग हैं वो किस तरह के कपड़े पहनते हैं, किस तरह के रीति रिवाजों को मानते हैं। तो इसमें आंसर लिखा है मैंने, people of north east wear mekhela, moong silk sari etcetera. जो नॉर्थ ईस्ट के लोग होते हैं वो मेखला पहनते हैं, जो कि एक साड़ी की तरह ही होता है, धोती की तरह ही होता है। और जो मूंगा सिल्क साड़ी है वो सिल्क की एक साड़ी होती है, जो कि बहुत ही फेमस साड़ी है।
There are enthralling and numerous festivals that are an open door of showcasing cultural activities, handicraft and different cuisines that are considered exquisite. बच्चों देखिए यहाँ पर बहुत सारे तरह के त्यौहार मनाए जाते हैं, बहुत सारे रीति रिवाज होते हैं इनके, और इसमें ये लोग बहुत सारी कल्चरल एक्टिविटीज़, सांस्कृतिक जो गतिविधियाँ होती हैं, हाँ, हस्तशिल्प कलाएँ, तरह तरह की दिलचस्प चीज़ें करते हैं जो कि जिनसे कि ये लोग बहुत ही मतलब खुशी मनाते हैं, इस तरह से ये रहते हैं। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन है, why do people from the North East travel and live in different parts the country. जो नॉर्थ ईस्ट के लोग होते हैं वो अलग-अलग ट्रैवलिंग क्यों करते हैं देश के अलग-अलग हिस्सों में और अलग-अलग जगह पर जाकर क्यों रहते हैं। तो इसमें आप लिख सकते हैं they travel for different purposes like वो निम्न तरीक मतलब कि कारणों के का-, वजह से ट्रैवलिंग करते हैं, यात्रा करते हैं। पहला तो ये है higher education, next service and business. बच्चों क्योंकि नॉर्थ ईस्ट का जो एरिया है वहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र है और वहाँ का जीवन मुश्किल भी है, इसीलिए वहाँ के लोग अलग-अलग जगह पर जाकर रहते हैं उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए, अच्छी नौकरी के लिए और बिजनेस करने के लिए। चलिए बच्चों थर्ड क्वेश्चन है, name our neighbouring countries with their capital. Bharat की जो पड़ोसी देश हैं उनका नाम लिखना है और उनकी राजधानी लिखनी है। तो नेपाल की राजधानी है काठमांडू, बांग्लादेश ढाका, पाकिस्तान इस्लामाबाद, श्रीलंका श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे, म्यांमार नेपिडो, भूटान थिम्पू। इनकी ये ये राजधानियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है four, discuss with your family members and write the names of the countries according to the statements given below. यहाँ पर आपको कुछ स्टेटमेंट्स दे रखे हैं जिन्हें आपको पढ़ना है, जिसे आपको ये स्टेटमेंट किस देश के लिए दी गई है उस देश का आपको नाम लिखना है। जैसे कि फर्स्ट है two neighbouring countries situated in the Indian Ocean. Indian Ocean में जो भारत की जो पड़ोसी देश हैं वो कौन-कौन से हैं, तो उनका नाम है श्रीलंका एंड मालदीव्स। नेक्स्ट है its tigers are world famous. ये कौन सा देश है जिसके जो टाइगर हैं वो वर्ल्ड फेमस हैं, तो ये है बांग्लादेश, जहाँ का रॉयल बंगाल टाइगर जो है वो वर्ल्ड फेमस है, विश्व प्रसिद्ध टाइगर। थर्ड है popularly known as pearl of the east. Pearl of the east कौन से देश को कहा जाता है, श्रीलंका को। फोर्थ क्वेश्चन है sheep, goats and yaks are reared in its grasslands near rivers. जो भेड़, बकरी और याक की रियरिंग की जाती है वो कहाँ पर की जाती है, ये भूटान में की जाती है, वहाँ के जो घास के मैदान हैं उस जगह पर, नदी के किनारे।
फिफ्थ है the famous pass Bolan and Khyber are situated here. ये कहाँ, जो बोलन दर्रा एंड खैबर दर्रा जो है वो कहाँ पर सिचुएटेड है? तो ये है पाकिस्तान। सिक्स्थ है Karnali, Kosi and Gandak are its main rivers. Karnali, Kosi और गंडक इसकी मेन नदियाँ हैं, मुख्य नदियाँ हैं। तो ये कौन सा देश है? नेपाल। चलिए बच्चों, फिफ्थ क्वेश्चन है locate and name the north east Indian states on the map of India. यहाँ पे आपको इंडिया का मैप दे रखा है जिसमें आपको नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट्स को मैप पर मार्क करना है और उनके नाम लिख देने। देखिए मैंने यहाँ पर लिखा है, इसी तरह आपको भी गौर से देखते हुए, जैसे फर्स्ट है ये सिक्किम, नेक्स्ट अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर एंड नागालैंड। ये जो आठ राज्य हैं ये नॉर्थ ईस्ट में आते हैं, लेकिन बच्चों जो सेवन सिस्टर्स हैं उनमें सिक्किम नहीं आता है। Thank you.